नमस्कार, मैं हूं साक्षी सिंह और आप देख रहे हैं Arealnews. ऑस्ट्रेलिया के लिंज में 27 अप्रैल से होने वाले विश्व टेबल टेनिस यूथ कंटेंडर के लिए टीम इंडिया में चयनित tamiladu के vishwa deenadayalan का सड़क दुर्घटना में निधन हो गया है। वह तिरासवीं सीनियर नेशनल और इंटर स्टेट टेबल टेनिस चैंपियनशिप में भाग लेने के लिए टैक्सी में गुवाहाटी से शिलांग जा रहे थे। आपको बता दें कि उनकी टैक्सी से उमली चेक पोस्ट के पास विपरीत दिशा से आ रहा एक ट्रेलर डिवाइडर को पार करते हुए टकरा गया और खाई में गिर गया। वहीं टैक्सी चालक की मौके पर मौत हो गई है। वहीं विश्वा को North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences ने मृत घोषित कर दिया है। उनके साथ टैक्सी में यात्रा कर रहे अन्य लोग रमेश, संतोष कुमार, अविनाश, प्रसन्नाजी, श्रीनिवासन और किशोर कुमार को गंभीर चोटें आई हैं। डॉक्टर के मुताबिक तीनों की हालत स्थिर है और वह खतरे से बाहर हैं। आपको बता दें कि टेबल टेनिस federation of India ने इस दुर्घटना की पुष्टि की है। जारी बयान में कहा गया कि सीनियर नेशनल और इंटर स्टेट टेबल टेनिस प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए जा रहे tamiladu के एक खिलाड़ी का मेघालय के रिभोई में एक दुर्घटना में मृत्यु हो गई है। इसी के साथ आपको बता दें कि पूर्व केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू ने सोशल मीडिया पर पोस्ट जारी कर दीनदयाल के निधन पर शोक व्यक्त किया है। उन्होंने अपने पोस्ट में कहा, यह जानकर बहुत दुख हुआ कि tamiladu के युवा टेबल टेनिस खिलाड़ी दीनदयाल की सड़क दुर्घटना में मृत्यु हो गई है। वहीं हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने भी दीनदयाल के निधन पर शोक व्यक्त किया और उनके परिवार के लिए पाँच लाख रुपए मुआवजे की घोषणा की है। आपको बता दें कि देश के नंबर एक टेबल टेनिस खिलाड़ी और विश्व के राज्य tamiladu के संबंधित अचत्य शरत कमल ने कुछ ही दिन पहले उन्हें देश की सबसे उभरता टेबल टेनिस प्रतिभा बताया था। चेन्नई के लॉयला कॉलेज में वह बीकॉम के छात्र थे। जनवरी में देहरादून में हुई अंडर नाइनटीन राष्ट्रीय रैंकिंग टेबल टेनिस का खिताब भी उन्होंने जीता था। आज की खास खबर में बस इतना ही। देश दुनिया से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Arealnews. धन्यवाद।